वेल, दोस्तों अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट को प्राइवेट करना चाहते हो, आप अपने प्रोफाइल को लॉक करना चाहते हो, ताकि दोस्तों अगर आपके जो भी फ्रेंड नहीं वो आपके प्राइवेट फोटोज ना देख सकते, आपके प्राइवेट पोस्ट ना देख सकते, साथ ही आपके फ्रेंड लिस्ट वगैरह भी नहीं देख सकते, मतलब विदाउट आपसे फ्रेंड बने आपके कोई भी जानकारी को वो ना जान सकते, ना ही आपके बारे में कुछ वो देख सकते हैं। तो दोस्तों बस आप एंड तक वीडियो में बनाना एंड अभी मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा किस तरह से दोस्तों आप अपने फेसबुक अकाउंट को प्रोफाइल को लॉक कर सकते हो एंड साथ ही दोस्तों अगर आपको जरूरत पड़े तो उसको अनलॉक भी आप कर सकते हो। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चले कर लेते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second.
दोस्तों तो मैं यहाँ पे आज को अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे चलिए आप नेक्स्ट बताता हूँ किस तरह से आप अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कर सकते हो एंड साथ ही अगर ज़रूरत पड़े तो उसे आप अनलॉक किस तरह से कर सकते हो। उसके लिए सबसे पहले आप अपने फेसबुक एप्लीकेशन को लॉगिन कर लेना एंड नेक्स्ट यहाँ पे आपको राइट साइड के टॉप में आपको एक थ्री लाइन बटन दिख रहा है, तो इस पर आप क्लिक कर लेना एंड क्लिक करने के बाद सिंपली से आपको एक सेटिंग का बटन यहाँ पे दिख रहा है, मेनू के जस्ट राइट साइड में आपको यहाँ सेटिंग का बटन दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे जस्ट आप स्क्रॉल कर दो तो एक और सेटिंग आपको दिख रहा है, सेटिंग एंड प्राइवेसी। यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हो सेटिंग को एंड ऊपर से यहाँ से भी आप सेटिंग को ओपन कर सकते हो, तो कहीं से भी आप सेटिंग को ओपन कर लेना। एंड नेक्स्ट सिंपली से आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हो अकाउंट एंड प्राइवेसी, तो सिंपली से यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे चल जाना एंड यहाँ पे देख रहे हो दोस्तों ऑडियंस एंड विजिबिलिटी, तो सिंपली से आपको उसके जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है प्रोफाइल लॉगिंग। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख रहे हो नीचे आपको लिखा रहा है लॉक your profile. तो सिंपली से आप जैसे ही लॉक your profile पे क्लिक करोगे नेक्स्ट ये कुछ सेकेंड लेगा एंड ऑटोमेटिकली यहाँ पे देख पा रहे हो your you locked your profile. तो सिंपली से यहाँ पे आप जैसे ही ओके करोगे आपका प्रोफाइल लॉक हो चुका है। सिंपली से अगर आपको ज़रूरत है ना आप इसे अनलॉक करना चाहते हो तो सेम प्रोसेस आपको करना है, सेम यहाँ पे सेटिंग पे जाना है एंड स्क्रॉल करके नीचे जाना है एंड ऑडियंस एंड विजिबिलिटी में आना है एंड प्रोफाइल लॉकिंग पे आके यहाँ पे आप देख रहे हो अनलॉक का भी बटन आपको दिख रहा है एंड जैसे ही आप इस पर अनलॉक करोगे यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा अनलॉक your profile, तो सिंपली से जिस तरह से आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे कुछ सेकेंड लेगा एंड ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप देख पा रहे हो you unlocked your profile. जैसे ही यहाँ पे आप ओके टिपोगे आपका जो प्रोफाइल है अनलॉक हो चुका है।
तो अगर दोस्तों अभी तक आप वीडियो में बने हुए हैं जो जो स्टेप्स वगैरह मैंने वीडियो में बताया है अगर उस स्टेप को अच्छे से देखते हो तो आप आसानी से सीख गए हो किस तरह से आप अपने प्रोफाइल को लॉक कर सकते हो एंड साथ ही जब भी ज़रूरत पड़े आप अपने फेसबुक प्रोफाइल को अनलॉक भी कर सकते हो। एंड साथ ही दोस्तों I hope कि आपको वीडियो भी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। एंड इसी तरह के कोई आपके साथ और प्रॉब्लम है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो एंड डेफिनेटली मैं उसका आपको सॉल्यूशन दूंगा। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इस तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।